परिचय अजय आओ एक खेल खेलते हैं कौन सा खेल विजय तुम अपने मन में किसी भी संख्या के बारे में सोचो इस खेल के अंत में मैं तुम्हें वह संख्या बता दूँगा ठीक है अब उस अंक के साथ चार का गुणा करो ठीक है कर लिया अब गुणन फल के साथ पांच जोड़ो ठीक है कर लिया अब बताओ क्या परिणाम मिला पैसट अब मैं तुम्हें वह संख्या बताता हूँ जो तुमने पहले सोची थी क्या वह संख्या पंद्रा है वाँ विजय ये तुमने कैसे जाना अजय मैंने सरल समीकरण के उपियोग से ऐसा किया है मैं भी ये जानना चाहता हूँ आओ मैं तुम्हें सरल समीकरणों के बारे में बताता हूँ उद्देश्य इस पाठ के अंध में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे एक समीकरण को बनाना समीकरण की अवधारना को समझना किसी कथन को समीकरण में और किसी समीकरण को कथन में परिवर्तित करना समीकरण को हल करना स्थानपन को समझना सरल समीकरण से सबंधिस समस्याओं का समधान करना समीकरण बनाना सबसे पहले मैं तुम्हें समीकरण बनाना बताऊंगा आओ, एक उधारन लेते हैं मैं तुमसे एक संख्या के बारे में सोचने को कहूंगा मैंने तुमसे एक संख्या के बारे में सोचने को कहा मुझे वो संख्या का पता नहीं था मेरे लिए यह कुछ भी एक, दो, तीन, ग्यारा या सो हो सकती थी मैं इस अग्यात संख्या को एक अक्षर X से व्यक्त करता हूँ, तुम X की जगा Y या T या कोई भी दूसरा अक्षर ले सकते हो, मैंने तुम्हें संख्या को 4 से गुणा करने को कहा, गुणन फल 4X हुआ, फिर इसमें 5 जोड़ा, जो की 4X जमा 5 हुआ, आपको परिणाम 65 प्र जमा 5 बराबर है 65 के, अब X का मान जानने के लिए इसमें विभिनमान रखते हैं, यदी X बराबर 1 है, तो हम उत्तर 9 पराप्त करते हैं, यदी X बराबर 5 है, तो हम उत्तर 25 पराप्त करते हैं, इसी प्रकार यदी X बराबर 15 है, तो हम उत्तर 65 पराप्त करते हैं, यह बहु समीकरण एक विजय क्या तुम बता सकते हो कि समीकरण क्या होता है? समीकरण में सदेव समानता का एक चिन होता है समता के चिन से पता चलता है बाई और के व्यंजक का मान चिन के दाई और के व्यंजक के मान के बराबर है यदि दाइं और बाइं और के व्यंजक कमान परस पर बदल दिया जाए तो भी समीकरण समान रहता है अब मैं तुम्हें एक कथन दूँगा तुम्हें इसे समीकरण में बदलना होगा क्या तुम तैयार हो? हाँ, तीन बार X और 11 का योग 32 है तीन बार X हुआ, तीन एक, तीन एक और 11 का योग होगा तीन एक जमा 11 योग हुआ 32 तो समीकरण तीन एक समीकरण तो हम समीकरण को भी कथन में बदल सकते हैं क्या तुम कोई उधारन दे सकते हो? ठीक है, इस समीकरण को देखो X घटा 5 बराबर 9 हम इसे इस रूप में लिख सकते हैं हम इसे इस रूप में लिख सकते हैं X से 5 निकालने से 9 बचता है और हम लिख सकते हैं 5P बराबर 20 एक संख्या P को 5 से गुणा करने पर 20 प्राप्त होता है यह सही है हम एक समीकरण को हल करना हम एक समीकरण कैसे हल करते हैं एक 47 समीकरण अपने दोनों पलडों पर बराबर वजन रखे एक तराजों की तरह है यदि हम दोनों पलडों पर समान वजन रखें तो उसकी डंडी क्षेतिच हो जाती है इसी प्रकार यदि हम एक समान वजन को हटाएं तो भी उसकी डंडी ख्षयतिजी रहती है ठीक यही बात समीकरण के लिए भी सही है यदि हम दोनों पक्ष से एक ही संख्या जोड़ें तो समीकरण आप प्रभावित रहता है और अगर हम दोनों पक्षों से एक ही संख्या घटाएं, तो भी समिकरण आप परिवर्तित रहता है। यती हम एक सही संख्या से गुणा या भाग दें तो, तो भी समिकरण आप परिवर्तित रहता है। उदारण आओ एक समीकरण लेते हैं X जमा 3 बराबर 8 इस समीकरण के दोनों पक्षों से हम 3 घटाएंगे नया बाया पक्ष है X जमा 3 घटा 3 बराबर X और नया दाया पक्ष है 8 घटा 3 बराबर 5 इस प्रकार हम X बराबर 5 प्राप्त करते हैं लेकिन हमें 3 क्यों घटाना चाहिए? कोई दूसरी संख्या क्यों नहीं? क्योंकि 3 घटाने से दाया पक्ष X के बराबर हो गया क्या तुम्हें यकीन है कि यह संख्या सही है? हम X की जगह में उत्तर रख कर इसकी जांच कर सकते हैं यदि दाया पक्ष बाएं पक्ष के बराबर है तो जवाब सही है हम देख सकते हैं कि यहां बाया पक्ष दायं पक्ष के बराबर है इसलिए हमारा जवाब सही है प्रिष्ठ, भलक और शीर्ष अब इस समी करण को लें पांच वाई बराबर पैंतीस सिर्फ वाई पाने के लिए हम दोनों पक्षों में पांच से भाग देंगे अतहा बाया पक्ष वाई के बराबर है और दाया पक्ष साथ के बराबर है अतहा हमें उत्तर के रूप में साथ प्राप्थ हुआ अजय क्या तुम इस समी करण को हल कर सकते हो हाँ, बाय हाथ में पी प्राप्थ करने के लिए हम दोनों पक्षों में पांच जोड देंगे हम पाते हैं कि बारा पी पराबर है तीज के अब बारा से दोनों पक्षों को विभाजित करते हैं उत्तर मिला पी बराबर पांच बटे दो बहुत अच्छा, क्या तुम जानते हो कि हम इन प्रश्णों को स्थाना पन्न से भी हल कर सकते हैं स्थाना पन्न क्या है? आओ, मैं तुम्हें समझाऊंगा स्थाना पन्न स्थाना पन्न का अर्थ है पक्ष बदलना उधारन के लिए इस उधारन में हमने पांच का पक्ष बदल दिया है और जब हम किसी संख्या का स्थाना पन्न करते हैं तो धन रिन में बदल जाता है और रिन धन में बदल जाता है और अब बारा को स्थाना पन्ने करके पी तीज बटा बारा हो जाता है जो की बराबर है वास्तविक जीवन से उधारण अजय अब तुम समिकरण को हल करना जानते हो तुम्हारे लिए एक प्रश्न है पूछो राजू के पिता की उम्र राजू की उम्र के तीन गुणा से पांस साल ज्यादा है राजू के पिता की उम्र चवालीश साल है तो राजू की उम्र पता लगाओ हमें राजू की उम्र पता करनी है तो हम उसकी उम्र एक्स माल लेते हैं अब राजू की उम्र के तीन गुणा से पांच ज्यादा तीन एक्स जमा पांच जो चवालीज के बराबर है अब हम इस समी करण को हल करेंगे पांच को दाएं तरफ स्थाना पन्न करने पर हमने प्राप्त किया तीन एक्स बराबर उन्तालीज के तीन को दाएं तरफ स्थाना पन्न करने से हमने पाया कि X बराबर है तेरा के इसलिए राजु की उम्र तेरा साल है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं एक समी करण चर पर एक प्रतिबंद होता है प्रतिबंद ये है कि दोनों व्यंजकों के मान बराबर होने चाहिए यदि दाएं पक्ष के व्यंजक और बाएं पक्ष के व्यंजक को परस पर बतल दिया जाए तो समी करण समान ही रहता है संतुलित समीकरण की स्थिती में दोनों पक्षों में एकी संख्या जोडने या दोनों पक्षों से एकी संख्या घटाना या एकी संख्या के द्वारा दोनों पक्षों में गुणा करना या एक ही संख्या से दोनों पक्षों को विभाजित करने पर समी करन का संतुलन आप्रभावित रहता है यानि बाएं पक्ष का मान दाएं पक्ष के मान के बराबर रहता है स्थानपन कार्थ है एक पक्ष से दूसरे पक्ष में ले जाना जब आप एक संख्या को एक पक्ष से दूसरे पक्ष में ले जाते हैं तो उसका चिन बदल जाता है